नवस्कार आप देख रहे हैं के चैनल और मैं हूँ आपके साथ सपनठाकुर्ट खबरों में आगे बढ़ने से पहले एक नजर डाल लेते हैं आज की सुर्खियों पर मनाली से कॉंग्रेस की पत्यातरा पहुंची जगस्क पुरुगजिला परशद अदेख्ष ने पेश की टिकेट की दावेदारी लोगों को कॉंग्रेस की कारेकाल में हुई विकास के वारे में करवाया अबगर्थ सुप्रीम कोर्ट के फैसले से हिमाचल मिछनेगी सीपेस की जंडी और गाड़ी सभी राज्यों को लागू करना होगा सुप्रीम कोर्ट का फैसला नारगड में ससुरालियों की प्रतारना से तंगाकर दमाग ने उठाया खौफ नाथ का दम आतम हत्याकर शीवन दिला की स्माप तक पुलिस ने मामला दचकर कारवाई की शुरू और स्पी मंडी अशो कुमार पत्रकारों से हुए रूबरू गिनाई मंडी चला के लिए अपनी प्राफ मिकता है स्पी का कहना जल्दी पुलिस का एप आम लोगों के लिए कादार होगा साबित मनाली कॉंग्रेस की पत्यात्रा का कारवा एधिहासी गाउन जगसुख पहुंचा जगसुख पहुंचने पर कॉंग्रेस पत्यात्रा में कॉंग्रेस चनों की भारी बेट देखने को मिली पथियात्रा के दुरान पूरुपजिला परशद अदिक्ष हरीशन ने जगसुक मेला ग्राउंड में कॉंग्रेस पार्टी के कारे करता हूँ अज हमारा मनाली विदानसव अक्षेतर कांगर्स पार्टी का जो हमारा पथ्यात्रा कार्यकरम गाहर से शुरू हुआ है उस दर्व में आज जगसुख पंचाईत का करम था जो हमारा जगसुख सरकल है जगसुख पंचाईत, गोजरा पंचाईत, प्रेनी पंचाईत यह जो कार्यकरम है, यह हमारा कार्यकरम जन्ता के बीच में हम लोग जा रहे हैं जो हमने क्रोणों रुपे के काम कियें, इस पंचाईत में भी लगवगस साथ-ाठ क्रोण रुपे के कारिया हुए है जो मारे मन्य मुख्या मंतरी राजा बीरवदर सिंग जी है, उनके अथक प्रियास रहे हैं कि हिमाचल प्रदेश का सरवांगिन विकास हो उनने का कि आने वाले विधानसवा चुनावों में वे कॉंग्रेस की ओर से टिकेट के प्रवल दाविदार हैं और इसको लेकर लोगों तथा पार्टी के कारेकरताओं का भी भरपूर से योग प्राप्त हो रहा है उनने का कि आने वाले चुनावों में प्रदेश की सभी सीटों के साथ मनाले सीट को भारी मतों से जितना मुख्य उधिश्य है टिकेट के लिए तो मैं अपलाई करूँगा पिछे भी किया था लेकिन मैं समझता हूँ कि कॉंग्रस पार्टी में रहकर मैंने पूरा जीवन कॉंग्रस पार्टी के लिए दिया है कॉंग्रस पार्टी संगठन और जनप्रती निदी के रूप में मैंने कुलू जिला की सेवा की है अपने विदानसवा खेत्र की सेवा की है अपने जिले को राष्टी स्थर पर आगे लाने की कोशिश किये जो मेरे जिला परश्यद के सेयोगी थे उनके साथ मिलकर और पार्टी में रहकर भी जिला युवा कॉंग्रेस के अध्यक्ष के रूप में दस साल तक काम किया जिला परश्यद का सदस्या बना परदहान बना मैं अपनी पंचाइद का और अध्यक्ष पद पर रहने का मुझे मौका मिला सरभांगें विकास करने की पूरी पोशिश की और आगे भी प्रियास करते रहेंगे अगर पार्टी मुझे मौका देती है तो मैं बिलकुल ट्यार हूँ और पार्टी जो भी फैसला करती है उसका मैं समान करूँगा और आने वाले समय में कॉंग्रेस पार्टी का जो भी नमाइनदा इसके शेत्र से होगा उसको भरपूर हमारा समर्थन रहेगा चाहे भले हम हो कोई और हो और उसको जिताने की पूरी कोशिश करेंगे बतादें कि जगसुख को कॉंग्रेस पार्टी के गड़ की रूप में माना जाता है और जगसुख पंचायत मनाली विधान सवक्षित्र की बड़ी पंचायतों में से एक है जगसुख जिला परषद के पूर्व अधेक्ष का गाउंवी है जहां हरिश्चन शर्मा को कॉंग्रेस पार्टी की ओर से प्रवल दाविदार माना जा रहा है के चैनल के लिए मनाली से शिवराम रानक रिपोर्ट मुख्य संस्दिय सशिवों की न्युक्ति को अवैध ठहराने के संबन में असम राजे के लिए आये सुप्रीम कोड के निर्णय का असर आने वाले दिनों में भारत के सभी राजे में देखने को मिल सकता है सुप्रीम कोड ने अपने निर्णय में राजे मंतरी के समान सुख सुभधायं वाले सीपियस की नुक्तियों को असमय धानिक करार दिया है हिमाच्रपरदेश में आने वाले दिनों में सुप्रीम कोड के इस निर्णय से नौ सिपियस को हटाने की संभाबना बन गई है वीरबदर सिंग के निर्थितोवाली कॉंग्रेस सरकार ने नो विधायकों को सीपेस बना कर उन्हें राजय मंत्री के समान सुख सुधाय पर दान कर रखी है हालांकि सरकारी विभावों के कामकाच में इनका कोई दखल नहीं है प्रंतु मंत्री मंदल का आकार छोटा होनिल कार्ण वरिष्टा, ख्षेत्रिय और जातिय राजनितिक समीकर्णों के चलते इन्हें ये पद वीरबदर सरकार ने दे रखी है गगरेट के विधायक राकेशवारिय को भी सरकार बनने पर सीपेस बनाय गया था लेकिन अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमेटी का सचिर बनने पर उन्होंने ये पद छोड़ दिया था जबकि घुमारवी के विधायक राजेश तरमानी सीपेस तो हैं लेकिन वे लंबे समय से न तो कारले आ रहे हैं और नहीं सरकारी कारी का प्रियोग कर रहे हैं सुप्रिम कोर्ट का ये फैसला आने वाले दिनों में सभी राजेश को लागू करना लाजमी हो जाएगा इससे बतोर सीपीएस राजे मंद्री के समान सुविधाओं का उभो करने वाले उक्त विधायकों को यपाच छोड़ना पड़ सकता है पहले भी वीरबदर सिंग की सरकार ने कई विधायकों को सीपीएस और पीएस बनाया था लेकिन इन पड़ों के लिए कानूनन कोई प्राप्धान नहीं किया गया और राजे हाई कोड के एक फैसले के तहट तब सभी विधायकों को इन पड़ों से हटा दिया गया था उसके वाल वीरबदर सिंग की सरकार ने इन निक्तियों के लिए एक एक्ट पारित किया था इस बीच हुए सत्ता परिवर्तन के कारण भाजपाक की सरकार ने अपने तीन विधायकों को CPS बनाया था इन्हें सचीवाले में कारले, नीची स्टाफ, जंडी वाली काड़ी और सरकारी अवास पर दान कर रखी है कोट खाई गुडिया प्रकरण को लेकर प्रदेश सरकार के विरोध में भाजपा के बूस तर पर मुख्या मंतरी का पुतला जलाओ कारेकरम के तहर डलहौची में भाजपा नेता मनोचरड़ा की अधिश्टा में C.M. का पुतला चलाए गया इसमें अने कारेकरताओं ने हिस्सा लेकर सरकार के खिलाब नारेबाजी भी की पुतला दहन के दुरान पुलिस ने बीजेपी कारेकरताओं को रोकने का भरसक प्रयास किया लेकिन भाजपाई नहीं रुगे और पुलिस को बचारते खुद भाजपा कारेकरताओं ने सीम का पुतला पुंका बाजपा नितावन नगर परशद अदेख्ष दुलहौजी मनोचड़ा के निर्टितों में बड़ी संख्या में भाजपा कारेकरताओं एस्टेम कारले के पास पहुंचे जहां सुरक्षा के लिए पुलिस वल पहले से ही तैनाथ था बाजपा नितावन नगर परशद अदेख्ष दुलहौजी मनोचड़ा निका की दुलहौजी में जो समयधानिक तौर पर पुतला जलाया है वो दर्शाता है कि प्रदेश की कॉंग्रेस सरकार बहुती निकम्मी सरकार है उन निका की पुलिस प्रशाशन की कारे परणाली लोगों की समस्यों का समधान शुन्ने पर कर रही है उन निका की आज ही माचल की देव भूमी कलंकित हो गई है कोटखाई गुडिया प्रखरण के बाद पुरा परदेश इस जवाला से भड़क उठा है लाउजी मुंस्पिल काउंसिल और लाउजी शेहर में हमने यह जो रोज पर दर्शन किया है और सिंबॉलिक तर पर यह जो पुतला जलाया है वो दर्शाता है कि यह सरकार कांग्रिस की जो है एक बहुत निकम्मी सरकार है जहां तक एड्मिलिस्टेशन का सवाल है तो शुन्य पर है जहां तक कारेपरनाली का सवाल है तो शुन्य पर है जहां तक लोगों की समस्याओं के समधान का सवाल है तो शुन्य पर है आज हिमाचल की देव भूमी कलंकित हो गई है गुडिया कान से और पूरा प्रदेश इस ज्वाला में भड़क उठा है हम लोग भारती जन्ता पार्टी के लोग और अन्य हमारे साथ समाज में जुड़े हुए और अन्य लोग इस रोज परदर्शन में पूरे हिमाचल में हम लोग ने हिस्सा लिया है और हमारी मांग है कि सर्कार को बखास किया जाए और वीर्भदर सिंग है उनको नेतिकता तोर पर प्याक पत्र दे देना चाहिए ताके लोगों का समाधान हो सके और यहाँ पर जो है वो दुबारा से एक शांती पूरवक परदेश जिसे हम मानते हैं उसकी स्थापना पूरा हो सके मनोच अड़ा ने का कि भाजपा के साथ वीविन संगठन मिलकर इसका विरोध कर रहे हैं ताके इन समास्यों का समाधान हो सके और यहाँ पर एक बार फिर शांती पूरवक परदेश की स्थापना हो सके के चैनल के लिए डलहाजी से बाबी सिंग की रिपोर्ट यहां रुखते हैं छोड़े से ब्रेक के लिए जलदास दिन्होंगे आप दिखते रहे ही के चैनल फोस्राइबले स्टीट सब्यट उस स्टार एकème करिद्जीट लुनर एकस्तिट नसे जात्ति जबतीटर संसे चेपिंग बुद्धाले अध्तरड यून लूपडाय लूम hin credit एंचसनालिछी एक्विडियाल मेमरील प्र्र टीकन कोल belly located at Bichni Mandi, in the branches Computer Science Engineering, Civil Engineering, Electrical Engineer, Special Scholarship Provision for all categories. So please contact 01905 237760 94180 25164 94189 35003. ससराल वालों की प्रतारना से तंगा कर लड़कियों दोरा आतम हत्या करने के मामले सामने आते रहते हैं लेकिन थाना ब्रोटी वाला के तहट गाउन मंधाला में ससराल वालों की प्रतारना से तंगा कर एक व्यक्ति ने चांदे दी फुलिस ने शब को कबजे में ले लिया है तथा ससराल वालों के खिलाब आतम हत्या के लिए उकसाने का मामला दर्ज कर कारवाई शुर करती है जानकारी के नुसार मंधाला निवासी विरिंदर की पतनी कई दिनों से गायब है तथा उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट 24 तारीको प्रोटी वाला थाना में दर्स की गई है विरेंदर के दो बच्चे हैं जो की मंधाला में ही रहते हैं विरेंदर की बेटी ने कमरे में जाकर देखा तो विरेंदर को उल्टियां आ रही थी जिस पर परिजन उसे अस्पता ले गए लेकिन रास्ते में ही उसकी मौत हो गई विरंदर के रिष्टिदारों ने बताये कि जब से उसकी पत्नी गायब हुई है तब से विरंदर के ससुराल वाले उसके साथ मार्पिट करते थे और उसे तंग करते थे शिकायत करता कि नुसार ससुराल वालों की प्रतारना से तंगा कर उसके बेटे ने आतम हत्या की है पेवल नोट दिखा इसने फिर अपने सुसराल वालों को फोन किया। सुसराल वालों को फोन करने के बाद वहां पे भी इसको गाली गलोच इसको ग्रादिया ऐसा किया। पर उसके बाद यह वहां से आ गया आकर ठाने में चला गया। कुले षेडये महें फाह जाने के बाद वहां पे युजह थांगा किया गया अबतार स्वाहagnा तारसिंग हावलेदार किषने इस सो को तपर किया इंस निकाले की पैसे मान मंगला हूं सही इसको काफी डिस्टर्ब हो गया है, इसके की एक बिटिया है, जो एट में पढ़ती है, और एक चोटा बच्छल लड़का है, इसमें पोल राम दिर अदर था, इसने सुसाइड किया हुआ था, और इसने पहले पर अपना सुसाइड करके नोर्ट से लिखा हुआ था, काप्ट और जब मैं खाना में गया उसकी गुर्म सुदगी की रिपोर्ट लिखाने गया तो वहाँ पे जो अवतार हौलदार था उसने मेरे साथ गाली दोच की और अवदर वियाबार किया और उसने कहा कि पैसे लियाओ और तब कारवाई होगी इसके बिना हम कारवाई नहीं करेंग तो वहाँ से जरील किया गया उसको आखे तेन दिन बाद उसने बंदे ने अपने जब कोई उसका चारा नहीं चला और उसपर ससुराल वाले भी यह कह रहे थे कि यह तेरे तेरे को भी मार देंगे और तेरे बच्चों को भी मार देंगे वहीं डियसपी नालगर साहिल अरोडा ने बताया कि पुलिस ने मिर्तक के पिता के बयानों के अधार पर ससुराल वालों के खिलाव आतम हत्या के लिए उकसाने का मामला दज कर लिया है तथा कारवाई की जारी है सूचना मिलने के बाद थाना बरोटिवाला के प्रभारी महिंदर सिंग की अगवाई में पुलिस टीम घर पहुंची और कारवाई शुरू की के चैनल के लिए नालागर से ननलाल ठाकुर की रिपोर्ट प्रदेश्वर में प्रशाशनिक अधिकारियों और पुलिस विभाग के अधिकारियों के तबादलों का सिलसला चारी है इसी के तहित मंडी में हाली में स्पी पत्पर निक्त हुए आईपियस अशुक कुमार ने शुकरवार को मंडी मुखेले के पत्रकारों से मुलाकात की और उन्हें अपनी प्रात्मिक्ता बताई एस्पी मंडी अशुक कुमार ने पत्रकारों से बाचित के दुरान कहा की वरतमान समय में पुलिस की जिस प्रकार की छवी आम लोगों की जहन में है उसे बदलने की आवशकता है इसके लिए आने वाले समय में लोगों के साथ पुलिस का अच्छा तालमिन बनाने के लिए कारे किया जाएगा अशोक ने का कि आज के समय में लोग पुलिस की परिशानी में पढ़ने से भी परहिश करते हैं जिस वज़े से पुलिस विभाग भी अपना कारे सही प्रकार से कर पाने में असमर्थ हो जाता है। अशो कुमार ने बताया कि पुलिस विभाग ने लोगों और खास कर बाहर से आने वाले प्रटकों की सुबिदा के लिए एक मुवाइल एप तयार करवाया है। हिमाचल पुलिस के नाम से ये एप आसाने से गुगल प्ले स्टोर से डाउनलोड किया जा सकता है। ट्राइल अधार पर चलाय जा रहे इस एप की खास्यत यह है कि इसके इस्तिमाल से आप अपने नजदी के किसी भी पुलिस टेशन को ट्रैक कर सकते हैं। और पुलिस टेशन का नंबर के साथ FIR की जानकारी भी आसाने से हासल कर सकते हैं। इस एप की खास बात यह भी है कि यह लोगों को अपने नजदी की पुलिस टेशन तक का रूट भी बता देता है। अशोक कुमार ने बताया कि अभी यह एप ट्रैल के अधार पर चलाया जा रहा है और जल्दी इसे आने वाले समय में पुन रूप से आम जनता के लिए शुरू कर दिया जाएगा। साथी पुलिस को फ्रेंडली बनाने के लिए बिविन स्थानों पर आम लोगों की सुविदा के लिए जवानों को तेनात पीखिया जाएगा। अब प्लस गूगल के तुरू आप अप धाने के रास्ता भी बताएगी अपको इसके लावा अप की और फीचर भी बहुत जल्दी आपको हम बता पाएगे क्योंकि आप ड़लप्वेंट स्टेज में है एफुली यह मील का पत्थर सावित होगी हिमाचाल पुलिस के लिए क ऐसी यूनिक फीचर्स हैं जो शाहिद अभी आधे स्टेट में यूज हो रहे हैं। प्लान SP मंडी अशो कुमार ने तयार किया है ताकि आम जनता के साथ पुलिस को ज्यादा से ज्यादा फ्रेंडली पनाया जा सके। इंक्रूडिंग एस्पी वो दो दिन कम से कम पेट्रलिंग के लिए जाएंगे रात को पेट्रलिंग भी करेंगे और नाका भी चेक करेंगे। प्लस एक दिन हफ्ते में कम से कम वो किसी गाउं में जो भी इनका सब्डेजिन का गाउं है उसमें स्टे करेंगे। ताकि जो लोकल लोग हैं उनके साथ उनका इंटराक्शन बढ़ सके और जो असली फीडबैक है पुलिस के बारे में, एंटि सोशल एलिमेंट के बारे में यह जो समस्य हैं उनके बारे में वो उनको मिल सके। बता दें कि दिल्ली के रहने वाले अशोकुमार 2006 बैच के IPS अधिकारी हैं। अधिकारी हैं। Sashdeva College Monday The Premier Institute for Competitive Exams IIT, JE, NIT, AIIMS, AFMC, विपरेशन सिन्स 2000 Specific Coaching Starts for HP Police Constable Test, Bank, Post Office, Clark's Test, TGTR, Science State, JBT, R Science स्टक्रीज कोची दिए संथन परदल तॉन मर्णी तॉमाछ्रपरदेश अबिस्ट इन्ट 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 इन् सोलन में हाई कोड के आदेशों के पस्चात प्रशाशन सक्त हो गया है और लोक निमान विभाग नगर पश्चर तथा टाउन कंट्री प्लाने की मदद से सड़क पर निशानदी का कार्य पूंड कर लिया गया है उशनेले के आदेश के बाद सोलन चिला प्रशाशन ने कड़े कतम उठाते हुए आज शेहर के एक छोड से अतिक्रमन कारियों पर पीला पंजा चलाना अरम कर दिया है वही कारवाई को होता देखकर दुकांदारों वह अतिक्रमन कारियों में हड़कम मचा हुआ है उपायुष राकेश कमवर की अगुवाई में विभीन संबंदित विभागों के अधिकारियों की देखरेक में अतिक्रमन पर बुल्डोजर चलाये गया उपायुष राकेश कमवर ने कहा कि मान्ये उशनेले के आदेश पर ही ये कारवाई अमल में लाई जा रही है उनने कहा कि माल रोड पर उशनेले की अगली सुनवाई एक अगस तक सभी अवैद कप्जों को हटाये जाएगा उनने कहा कि किसी भी सुरत में अतिक्रमन को बक्षा नहीं जाएगा इसके लिए सभी विभागी कमेटी का गठन किया गया है और आने वाले समय में शेर में चरणवत तरीके से अतिक्रमन हटाये जाएगा जिससे आने जाने वाले रहगीरों को असुविदा का सामना न करना पड़े एक माननी उचनेले ने आदेश दिया है जिसमें उन्होंने सोलन का जो पुरा बजार है मौल रोड है सेंट लूक स्कूल से लेकर दोरी दिवार तक का जो पॉर्शन है उसको इंक्रोच्मेंट फ्री और अनाथराइज कंस्रक्शन से फ्री करने के आदेश दिये हैं तो उसके मताबिक पी डबलू डी डिपार्टमेंट जिनकी ये रोड है उनको निर्देश दिये गए हैं कि वो सारे के सारे जो रोड की विट्थ है उसके उपर जो इंक्रोच्मेंट से उसको अटाएं कि ना सिर्फ इस सड़क पे बलकि दूसरी सड़कों पे पी डबलू डी और जो मिनिस्पल एरिया में मिनिस्पल कमेटी की जहां पर जिम्मेवारी है वहां पर मिनिस्पल कमेटी इसमें कारवाई करें और इसमें सब कमेटी हमने बना दी हैं लोकल SDM के देख्षता में जो कि इसको अल्मोस्ट डे टू डे बेस पे मॉनिटर करें इस दरौन अतिक्रमन कारियों में पूरा दिन हड़कम मचा रहा ये कारवाई अगले तीन दिन तक लगाता चलेगी जिला प्रशाशन की ओर से की जारे इस कारवाई से शहर वासियों में खासी चर्चा है कुछ दुकानदारों ने विरोध करना चाहा लेकिन टीम ने किसी की एक नहीं सुने गौर्तलव है कि शहर की बारा मिटर चौड़ी सड़क पर होरे अवैद कपजों को हटाने की मुई आरंब हुई है ताकि सड़क पर आम जनता ववाहनों की आवाजाही सही से हो सके इस दिन अकेवल यातायात व्यवस्ता को सुचारू उपल की शहर को अंगन करते हुए ड्राइविंग के दौरान मुवाइल पर बात करने या शराब पिकर गाड़ी चलाने से चलान होने पर इसे मामुली अपरात मानना आपकी बहुत बड़ी गलती हो सकती है क्योंकि अब स्रबोश नियाले के दिशा निडिशनसार मोटर वहन अधिनियम में बहुत बड़े प्रापधान किये गए है बहुत ही हाइटेक हो चुकी है रास्टी नेटवर्क पर इसका डाटावेस तेयार किया गया है अब किसी वहाँचालक का देश के किसी भी हिस्से में चलान होता है तो इसकी सुचना लाइसेंसिंग अथौर्टी यानि संबंदित स्ट्यम या आर्टीयो को मिल जाती है ड्र उसका लाइसेंस पूर्टा रत किया जा सकता है अतर सभी वहाँचालकों को यादायात निमो का पालन करना चाहिए यहार रुकते हैं एक और ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसला यूँ ही चारे रहेगा आप देखते रहिए के चैनल मनाली से कॉंग्रेस की पत्यातरा पहुंची जगत सुक पुरुग जिला पशत अधेक्ष ने पेश की टिकेट की दावेदारी लोगों को कॉंग्रेस की कारेकाल में होई विकास के वारे में करवाया अबगर्थ सुप्रीम कोर्ट के फैसले से हिमाचल मिछनेगी सीपेस की जंडी और गाड़ी सभी राज्यों को लागू करना होगा सुप्रीम कोर्ट का फैसला नारागड में ससुरालियों की प्रतारना से तंगाकर दमाग ने उठाया खौफ नाथ का दम आतम हत्याकर शीवन दिला की स्माप तक पुलिस ने मामला दचकर कारवाई की शुरू और स्पी मंडी अशो कुमार पत्रकारों से हुए रूबरू गिनाई मंडी चला के लिए अपनी प्राफ मिकता है स्पी का कहना जल्दी पुलिस का एप आम लोगों के लिए कादार होगा साबित झाल झाल